Assalam-o-Alaikum, welcome to my channel Sweet Doll's। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी तीन साल की बेबी गर्ल का बहुत ही खूबसूरत अंगरखा स्टाइल में frock design. अगर आपको बच्चियों के न्यू से न्यू frock design चाहिए हों तो जल्दी से मेरे चैनल Sweet Doll's को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी नए Design की वीडियो मैं अपलोड करूं उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो ये देखें जो मैं Design आज बनाने जा रही हूँ उसके लिए हमें ये देखें सादा जो फैब्रिक लॉन फैब्रिक है वो चाहिए और रेड कलर में हमें शटल लेस चाहिए और ये चेपी की एक लंबी पट्टी हमें चाहिए। तो ये देखें जो मैंने रेड कलर का फैब्रिक लिया है उसकी जो चौड़ाई है वो दो इंच है और दो इंच ही हमें चेपी की एक पट्टी चाहिए। अगर आपके पास इतनी लंबी पट्टी नहीं है तो आप छोटे छोटे जो पीस होते हैं उनको लेकर तो उनको भी जोड़ लगाकर तो लंबी पट्टी बना सकती हैं। तो ये देखें इस तरीके से हमने जो फैब्रिक है उसको चेपी के ऊपर पेस्ट कर देना है। अब हम अपना फैब्रिक लेंगे frock का। तो सबसे पहले हम frock की पेटी की कटिंग करेंगे जो कि मैंने पहले से फैब्रिक को अलग कर लिया था। तो यहाँ पर जो frock की पेटी की चौड़ाई मैंने रखी है वो तेरह इंच है और जो लंबाई है वो नौ इंच है। इसको फिर से हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो फोर लेयर हमारे पास बन जाएंगी। ये frock के घेर का फैब्रिक है। इसकी जो लंबाई मैंने यहाँ पर रखी है, चौड़ाई सॉरी, वो है पच्चीस इंच और लंबाई मैंने बारह इंच रखी है। ये फ्रंट और बैक साइड है, इसको हम अलग कर देंगे। अब हम frock के पेटी की कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हमने तीरे का मेजरमेंट करना है। तो मैंने यहाँ पर जो तीरा रखा है वो फोर पॉइंट एट रखा है और उतना ही हमने कंधा यहाँ पर रखना है फोर पॉइंट एट। तो इस तरीके से हमने कंधे की गोलाई की शेप दे देनी है। अब टू पॉइंट टू मैंने गले की चौड़ाई रखी है नेक की और डीप मैंने ढाई इंच रखी है। तो इस तरीके से हमने वी शेप का नेक तैयार करना है यहाँ पर, क्योंकि अंगरखा स्टाइल के लिए ज़्यादातर वी शेप ही नेक तैयार किया जाता है। बैक नेक मैंने एक इंच का फासला छोड़कर गोलाई की शेप दे दी, तीरे को तिरछा निशान लगा दिया तीरे पर। तो अब हम कटिंग कर देंगे सभी निशानों को फॉलो करते हुए। तो यहाँ तक कटिंग करने के बाद हमने बैक वाली साइड हटा देनी है। तो फ्रंट साइड पर हमने वी शेप में नेक की कटिंग करनी है। तो ये देखिए नेक की कटिंग हो चुकी है। बैक साइड पर हमने बटन पट्टी तैयार करनी है। तो तीन इंच पर हमने सेंटर में कट लगा देना है। स्लीव्स मैंने पहले से कटिंग कर लिए थे, हाफ स्लीव्स यहाँ पर मैंने कटिंग किए हैं। अब जो फ्रंट साइड में वी शेप में हमने कटिंग की थी उसके लिए हम अलग से पट्टी निकालेंगे। इस तरीके से डबल फोल्ड फैब्रिक ले लेंगे। तो फ्रंट वाली साइड को भी डबल फोल्ड करके उसके ऊपर इस तरीके से रखेंगे। तो जिस तरीके से हमने नेक की कटिंग की थी सेम उसी तरीके से हमने नीचे वाले फैब्रिक की कटिंग कर लेनी है। तो इस तरीके से हमने एक इंच के हिसाब से पट्टी को निकाल लेना है इस तरीके से कटिंग करके। तो ये देखें इस पट्टी को हमने इस तरीके से नेक के ऊपर रखेंगे तो यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे।
तो ये देखिए मैंने फैब्रिक के ऊपर पेपर पेस्ट को अच्छे से पेस्ट कर दिया था आयरन से। इनकी चौड़ाई दो इंच थी तो हमने लंबाई भी इसकी दो इंच ही रखनी है। तो इस तरीके से हमने दो इंच पर निशान लगाते जाना है दोनों पट्टियों पर और इस तरीके से हम कटिंग कर लेंगे। चौकोर की शेप में ये हमारे पास डिब्बियाँ बन जाएंगी। अब हम इन सब की कटिंग कर लेंगे। ये देखें सारी पट्टियों का मैंने कटिंग कर लिया। अब इस तरीके से हम एक कोने को पकड़कर दूसरे कोने को मिलाकर तो samosa pati की शेप में हमने ये पट्टियाँ तैयार कर लेनी हैं। तो अब हम stitching स्टार्ट करेंगे। तो ये देखें फ्रंट वाले नेक पर मैंने पट्टी को इस तरीके से रखा, तो इस तरीके से हम वी शेप में सिलाई लगा देंगे। सेंटर में हल्का सा कट लगाकर उल्टी साइड की तरफ इसे हम डबल फोल्ड करके तो सिलाई लगा देंगे। ये देखिए सिलाई भी हमारी लग चुकी है। अब हम अब हमने बटन पट्टी तैयार करनी है। तो ये देखें बैक वाला पार्ट लेंगे, उसको इस तरीके से नीचे फैब्रिक रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद सेंटर में कटिंग कर देंगे और उल्टी साइड की तरफ हमने डबल फोल्ड करके फिर से सिलाई लगानी है। तो ये देखिए नेक हमारा कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर frock की पेटी का फ्रंट वाला पार्ट लेंगे। ये frock का घेर है, हमने इस तरीके से इसकी चुनट्स यहाँ पर डालनी है। लेकिन उससे पहले हमने जो हमने अंगरखा स्टाइल में जो डिज़ाइनिंग करनी है वो हम करेंगे। यहाँ पर निशान लगाएंगे। फ्रंट वाले पार्ट को इस तरीके से अच्छे से बिछा देंगे और यहाँ पर हमने कंधे से मेजरमेंट करना है। तो कंधे से हमने ये देखिए सीधी लाइन लगाई, जहाँ तक हमने कंधे की कटिंग की थी वहाँ से सीधी लाइन इस तरीके से ड्रॉ करके तो वी शेप में इस तरीके से आगे तक निशान को लेकर आना है। तकरीबन तीन इंच तक आगे तक निशान लाकर तो सीधा हम निशान लगा देंगे। तो यहाँ पर आप गौर से देख सकते हैं कि मैंने किस तरीके से यहाँ पर निशान लगाए हैं। उसके बाद हम यहाँ पर frock के घेर को सिलाई करेंगे। तो ये देखें इस तरीके से हमने छोटी-छोटी प्लेट्स की शक्ल में हमने चुनट्स यहाँ पर डालकर तो सिलाई लगाते जाना है। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारे स्टाइल में ये अंगरखा स्टाइल जो है वो मैं आपको बता रही हूँ बहुत ईजी तरीके से। ये वाला अंगरखा जो Design है ये मैं पहले भी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो छोटी बेबी का मैंने इस बार बनाया है तो वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखें अब हमने इस तरीके से जो ऊपर से हमने सीधा निशान लगाया था वो हम frock के घेर के ऊपर भी वैसा ही सीधा निशान एंड तक लगा देंगे frock के दामन तक।
ये निशान मैं पहले भी लगा सकती थी frock के घेर को सिलाई करने से पहले, लेकिन मैंने बाद में लगाना बेहतर समझा। अब ये देखें, बारीक डोरी एक बनाएंगे हम इस तरीके से, दोनों तरफ से फोल्ड करके, फिर से फोल्ड करके तो बारीक सी डोरी बनाकर तो सिलाई लगाएंगे इसके ऊपर। तो ये देखें डोरी हमारी तैयार हो चुकी है। अब इस डोरी को हमने कहाँ पर लगाना है ये देखें ज़रा। अब एक इंच का फासला छोड़कर मैंने निशान लगाया, जो हमने पेटी के अंदर जो कपड़ा आना है वहाँ तक हमने निशान लगा दिया। उसके बाद हमने ये देखें सेंटर में जो फासला है वो साढ़े तीन इंच का है। अब हम डोरी लेंगे, जितनी हमने डोरी लुप तैयार करनी है उतनी हम कटिंग कर लेंगे। तो ये देखें इस तरीके से हमने यहाँ पर रख कर तो सिलाई लगानी है। उतने ही साइज़ में हमने सिक्स डोरी लूप्स कटिंग करनी है। तीन एक साइड पर लगेंगी हमारी और तीन दूसरी साइड में। ये देखें इस तरीके से एक अंगरखा वाले जो कोना है वहाँ पर लगेगी और इस तरीके से तीन एक साइड पर और सेम उन्हीं के सामने तीन दूसरी साइड में हमने स्टिच करनी है। तो ये देखें इस तरीके से हमने डोरी लूप्स को एक रखा और यहाँ पर हमने सिलाई लगाई और इसी तरीके से हमने दूसरी को रखा तो सीधी सिलाई लगा दी। इसी तरीके से दूसरी तरफ हमने तीनों डोरी लूप्स को स्टिच कर देना है। अब जो हमने पट्टियाँ तैयार की थी समोसा शेप में, उनको इस तरीके से तैयार करके तो यहाँ पर हम नेक पर रखेंगे। ऊपर से हमने आधे इंच का फासला छोड़ना है जो सिलाई में आएगा। तो इस तरीके से हमने samosa pati को रखा और यहाँ पर हम साथ साथ सिलाई लगाते जाएंगे। तो दूसरी samosa pati तैयार करके उसको भी हमने इसी तरीके से उस कोने के ऊपर रखा, पहले वाले कोने के ऊपर। तो जो निशान हमने लगाया था अंगरखा स्टाइल में, जो हमने वी शेप में जो टेढ़ा निशान लगाया था, वहाँ तक हमने इस तरीके से समोसा पट्टियों को स्टिच करके तो इस तरीके से हम मोड़ लेंगे फिर से। और जो डोरी लूप्स हमने यहाँ पर स्टिच की थी उनके ऊपर हमने इस तरीके से रखना है samosa pati को और सीधा frock के घेर के ऊपर लेकर जाना है और एंड तक दामन तक हमने ये समोसा पट्टियाँ स्टिच करनी है जो हमने निशान लगाए थे। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने बगैर कटिंग के angrakha design बहुत ही खूबसूरत तैयार किया है। एंड से हमने डेढ़ इंच का फासला छोड़ देना है जो फोल्डिंग में आएगा। तो ये देखें समोसा पट्टियाँ हमारी स्टिच हो चुकी हैं। अब हम रेड कलर में जो हमने शटल लेस ली थी वो लेंगे और दूसरी तरफ हमने वी शेप में हमने इसको स्टिच करना है।
बाकी लेस को लेंगे तो जो समोसा पट्टियाँ जो हमने स्टिच की थी, उनके ऊपर इस तरीके से हमने लेस को रखना है और यहाँ पर हम सिलाई लगाते जाएंगे। जो समोसा पट्टी का रफ वाला पार्ट था वो लेस के नीचे आ जाएगा और स्टिच हो जाएगा। ऊपर लेस को हम स्टिच कर देंगे। तो ये देखें लेस भी हमारी स्टिच हो चुकी है। देखें बहुत ही खूबसूरत लग रहा है ये Design. तो डबल सिलाई हमने इसके ऊपर लगा देनी है लेस के ऊपर। डबल सिलाई लगाने के बाद हमने बैक वाला पार्ट लेना है तो शोल्डर को स्टिच कर देना है। शोल्डर स्टिच होने के बाद हमने रेड कलर में जो पाइपिंग हमने लेनी है, दोनों तरफ जो फोल्डिंग वाली पाइपिंग होती है वो लेंगे। उसको इस तरीके से हम इस मगज़ी को स्लीव्स के ऊपर हमने स्टिच करना है। मैंने छोटे-छोटे स्लीव्स भी आपको वीडियो के स्टार्ट में दिखाए थे, लेकिन यहाँ पर मैंने फिर विदाउट स्लीव्स ये frock तैयार कर लिया। अब यहाँ पर हमने फिटिंग की सिलाई लगानी है। उसके बाद हमने frock के घेर को फोल्डिंग करना है इस तरीके से। फोल्ड करने के बाद हमने लेस को स्टिच करना है frock के घेर के फ्रंट और बैक साइड पर। तो ये देखें frock हमारा कंप्लीट हो चुका है, लेस भी हमारी स्टिच हो चुकी है। अब हमने जो डोरी लूप्स हमने यहाँ पर स्टिच की थी उनमें हमने ये रेड कलर में डोरी हमने तैयार की थी, वो यहाँ पर हमने इसमें से गुजारनी है। तो ये देखें इस तरीके से हमने इस डोरी को डोरी लूप्स के अंदर से गुजारते जाना है। तो एक साइड से ये बहुत ही खूबसूरत ये Design बन जाएगा डोरी के साथ। तो यहाँ पर आप बेबी के frock पहनाने के बाद इस डोरी को थोड़ा सा खींच कर फ्लावर की शेप में गिरा दे दें तो फिटिंग भी बहुत ही प्यारी आएगी। तो ये देखें अंगरखा स्टाइल में frock की फाइनल लुक। कोई भी Design हो, कोई भी कलर हो इस फैब्रिक का, तो आप ये वाला Design तैयार कर सकती हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और इसे शेयर कीजिए और मेरे चैनल Sweet Doll's को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ओके फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़।